बिहार की सियासी बयार एक बार फिर बदलती नजर आ रही है। दरअसल महागठबंधन में टूट की खबर से सियासी सरगर्मी बढ़ गई है। बता दें कि बिहार के कांग्रेस प्रभारी भक्त चरण दास ने ऐलान किया कि राज्य में अब कांग्रेस महागठबंधन का हिस्सा नहीं है। आगामी लोकसभा चुनाव में बिहार की सभी 40 सीटों पर कांग्रेस अकेले चुनाव लड़ेगी। उन्होंने साफ कहा कि बिहार में महागठबंधन आज से खत्म हो गया है। जाहिर है कि बिहार की सियासत के लिहाज से यह बड़ा उलटफेर है, क्योंकि कांग्रेस और राजद का साथ करीब तीन दशक से चला आ रहा है। हालांकि एक दो ऐसे मौके आए जब कांग्रेस-आरजेडी की राहें अलग हुईं। इधर इसी बीच जाप प्रमुख पप्पू यादव ने भी उपचुनाव में कांग्रेस को समर्थन देने की बात कही, जिसके बाद भक्त चरण दास ने कहा कि पप्पू यादव के समर्थन से कांग्रेस को चुनाव में मजबूती मिलेगी। आपको बता दें कि पटना में पप्पू यादव और भक्त चरण दास की मुलाकात के बाद यह बात सामने आई है। अब जल्द ही पप्पू यादव की पार्टी कांग्रेस में शामिल हो सकती है। वहीं इस बार उपचुनाव में पप्पू यादव कांग्रेस उम्मीदवार को समर्थन देते नजर आएंगे। वहीं इससे पहले कांग्रेस नेता कन्हैया कुमार और हार्दिक के बिहार दौरे के बीच प्रदेश कांग्रेस प्रभारी भक्त चरण दास ने बयान देते हुए कहा कि महागठबंधन टूटने का बस अब औपचारिक ऐलान। वहीं इससे पहले कांग्रेस नेता कन्हैया कुमार और हार्दिक के बिहार दौरे के बीच प्रदेश कांग्रेस प्रभारी भक्त चरण दास ने बयान देते हुए कहा कि महागठबंधन टूटने का बस अब औपचारिक ऐलान भर होना बाकी है। बता दें कि बिहार में दो विधानसभा सीटों पर हो रहे उपचुनाव ने महागठबंधन की एकजुटता के तमाम वादों की हवा निकाल दी है।